रोमन सामराज के बारे में एक ये introductory अभी तक हमने चर्चा की कि रोमन सामराज है क्या कहां स्थित है उसके कुछ मूल भूत धांचों को राजनेतिक सामाजिक और भगोलिक धांचे को समझने के बाद अब हम बढ़ते हैं अपने मूल विशह पर कि रोमन सामराज की स्थापना और उसका इतिहास उसका रोमन सामराज का आरंबिक इतिहास रोमन सामराज ये मोटे तोर पर देखा जाये तो उसको हम दो चरणों में देख सकते हैं दो चरणों में सामराज को टू स्टेजिस जिसमें पहला स्टेज कहलाएगा पूरवरती चरण और दूसरा कहलाएगा प पूर्व चरण और बाद के चरण के बीच में एक काल आता है जो तीसरी सदी का समय है यानि दो सौ से तीन सौ के आस पास का समय और इस काल में हम इसे बीच में रख कर दो भागों में भाजित परते हैं। दूसरे शब्दों कहें तो तीसरी सदी के मुख्य भाग तक जवदी को पूर्व वर्ती और बात के भाग को परावर्ती ऐसा हम कह सकते हैं दूसरे शब्दों में संखिप्त में यहां के इतिहास को हम दो भागों में पढ़ेंगे और दो भागों के बीच के एक काल है जो थोड़ा सा अलग है इसके बारे में हम अलग से समझेंगे तो रोमन सामराज के प्रार्मिक इतिहास के तहट रोमन सामराज ऐसे खेत्र या संस्कृतियों का मिला जुला रूप था जो मुक्कितया सरकार की एक साक्षी प्रणाली द्वारा एक दूसरे से जुड़े तो इसमें अनेक भाषाएं बोली जाती थी जिसे हिंदी में लातिनी भाषा बोलते हैं युनानी भाषा का उस खेत्र में ज्यादा था बोल बाला जो इस सामराज के पूर में था एशिया की तरफ के ख्षेतर में युनान के तरफ के ख्षेतर में युनानी भशा और जो पश्चमी उरोपी हिस्सा है जहां रोम था उस सब्विता का केंद्र वहां पर लातनी भशा बोली जाती था ये प्रशासन में दुभाशी वो चलता था और इस प्रकार दोनों टुकड़ों को समराज के दो जो मुख़्ित टुकड़े थे पश्चमी और पूर्वी इनको एकिकरित करने का काम इन दो भाशाओं के प्रशातनिक उप्योग के माध्यम से किया गया जो लोग समराज में रहते थे वे सब लोग एक मात्र याने शासक यानी शासक की प्रजा थे एक ही राजा होता था और अब लोग उसकी प्रजा माने जाते थे चाहे वे कहीं भी निवास करते हो चाहे वो पूर्वी खेतर में हो पश्चिमी खेतर में हो या मिस्र के आसपास के हो या उपर की तरफ हो उत्तर की तरफ हो सभी लोग एक शासक में विश्वास करते थे और रहते कहीं भी हो भाशा कुछ भी हो शासक उनका एक था रोम जो शाहर है जैसा मैंने पूर में बताया कार्थेज कार्थेज शाहर की स्थापना लगबग आठ सो इस्वी में थी रोम जो है वह उससे पहले ही स्थापित हो चुका था ये टाइबर नदी जो आप देख रहे हैं जो इटैली में है इस टाइबर नदी में स्थित्व इसके दक्षिन में और लेटियम नाम के जिले का एक हिस्सा था तो जब रोम की बसाहट शुरू हुई तो वह स्वैम किसी एक जिले का हिस्सा था और एक हजार ईस्वी पूर में यहां बसाहट शुरू हुई यानि आज से तीन हजार वर्ष पूर विलगभग रोम की स्थापना का काल हम मान सकते हैं और यह लैटियम शाहर से लिख ही यहां की जो भाष़ा मैंने पहले बताया लैटिन कहलाई पहले यह भाष़ा लैटिन लैटियम से ही थी और वहां के लोंगों की यह भाष़ा थी जहां तक रोम की खुद की भागोलिक संरचना का सवाल है नदी के पास इस्थित लेकिन एक उंची पहाड़ी और बलकि साथ पहाड़ियों पर रोम एक उंची पहाड़ी पर और साथ पहाड़ियों से था और इस खेत्र अन्य नगरों की अपिक्षा वो ज्यादा ही महतपूर्ण था रोम का जो विकास हो रहा था वो ज्यादा तीवर था और उसका कारण था कि नदी के किनारे इस्थित होना वो अभी टाइबर नदी जो एक बहुत महतपूर्ण नदी थी इतने बड़े समराज में विभिन भाषाई लोग विभिन तबके के लोग और विभिन श्रिणी के लोग रहते थे उसी प्रकार धर्म भी अलग-अलग थे जो सभ्धिता या जो संस्कृती जो समराज तीन महादीपों में फैस हुआ है निश्यत रूप से वहाँ पर भाषार्मिक विभिन नता तो रहेगी है लेकिन समय के साथ इस खेत्र का इसाई करण प्रारम हुआ समराज का इसाई करण प्रारम हुआ चलिए अब हम पुना इंट्रोडक्टरी प्रस्तावना के रूप में रोम की शासन प्रणाली को भी समझने की कोशिश करें कि इसकी शासन प्रणाली कैसी थी चुकि काल जो है रोमन सब्विता का वो लगबग 500-600 वर्ष का है और बहुत फैला हुआ था तो जितनी इसकी सीमाएं फैली हुई थी उतने ही इसकी सीमाओं में विरोधी भी थे स्वभाविक है आप देख सकते हैं कि कितनी सारी सब्विताओं ने उसके आसपास जन्म लिया और आई और चली भी गई यही हश्र रोमन सब्विता का भी हुआ उसकी रोमन सब्विता बनी रही लेकिन जो सासन प्रणाली थी उसमें लगातार उताओ चड़ावादा बार बार परिवर्तन हुआ समय के साथ साथ उसमें कुछ नए नए प्रयोग हुए नई बातें जोड़ी गई पुरानी चीज़ें हटाई गई या नए पुराना ना कहें तो बहतर होगा कि जो शासन विवता में जो संस्थाएं थी चाहे राजां के रूप में, मंत्रियों के रूप में, सैनेट के रूप में, जनतंतर के रूप में, गनतंतर के रूप में ये जो संस्थाएं थी इनका प्रभाव, इनका प्रकार, इनका रूप बदलती रहा और कई उतार चड़ावा शुरू में तो यहां राज तंतर था बड़ी सीधी बात है कि शुरू में पूरे विश्व में जब राज्य बना शुरुवात राज्य से हुई गाउं फिर इसके बाद शहर फिर शहर के बाद राज्य तो राज्य तंत्र आया एक छत्र सम जो शासन होता था वो राजा का होता था यहाँ पर थोड़ा सा अंत्र यह था कि राज्य तंत्र में राजा था उसके साथ ही एक सभा होती थी और एक सेनेट होता था सभा क्या थी सभा याने उस खेत्र के सभी लोग उसमें शामिल थे सभी नागरिक सभी पुरुष नागरिक कैसे कौन लोग पुरुष नागरिक मतलब इशारा इस बात की और है कि महिलाओं को राजनीतिक गतिविधी में थोड़ा सा दूसरा इस्थान था सभा का वे अंग नहीं थी याद रखेंगे क्योंकि यह बात आपको वहां की सामाजिक विवस्था की और इशारा करती है और कौन से नागरिक इसमें सभा के सदसे अपने आप माने जाते थे वे लोग जो सैनिक बनने के पात्र थे सैनिक बनने की योगिता रखते थे वही सभा के सदस रहते थे तो सभा एक आम बैठक की विवस्था होती थी कहलाती थी जिसमें सभी लोग रहते थे वे सभी लोग जो सैनिक बनने के लिए योगिता रखते थे अब सैनिट क्या है पहला तो राजा दूसरा सभा तीसरा सैनिट सैनिट में विभिन कुलों के जो मुख्या होते थे नेता होते थी ये लोग शामिल रहते थे सेनेट एक छोटी संस्ता होती थी और चूंकि इसमें सब जगह के मुखिया रहते थे तो ये बड़ी शक्तिशाली होती थी बड़ी ताकतवर संस्ता होती क्योंकि मुखिया लोग जहां हो कुछ लोग को इसमें लिया जाने लगा याने सेनट का भी दायरा थोड़ा बढ़ा पर निश्यत रूप से फिर भी यह सीमित था छठी शताब्दी इस्वी पूर्व छठी शताब्दी इस्वी पूर्व मतलब लगभग पांस सो बी सी लगभग पांस सो वर्ष इस्वी पूर्व याने आज से लगभग धाई हजार वर्ष पहले यहां गणतंत्र की स्थापना हुई यह एक बहुत अहम परिवर्तन का दौर मैंने शुरू में बताया राजनीतिक उतार चढ़ाओ यहां बहुत हुए राजतंत्र से शुरू हुई व्यवस्था सभा, सेनेट और उसके बाद गणतंत्र में बदल गई रिपब्लिक में बदल गई और वह भी कब आज से लगभग धाई हजार वर्ष पहले रोमन सब्विता में रिपब्लिक शब्द आया गणतंत्र आया रोम के गणतंत्र की जो शासन व्यवस्था थी वो इसमें दो काउंसल होते थे काउंसल और ये दो काउंसल होते थे वो सेनेट और सभा के द्वारा चुने जाते थे सेनेट और सभा के द्वारा सुने जाते थे इसकार्थ क्या हुआ? राजा का इसमें कोई योगदान नी था, इनके चैन में, काउंसलर मतलब क्या होता है, काउंसलर मतलब एडवाईज देने वाला, तो दो काउंसलर का जो चैन होता था, इनके चैन में राजा का योगदान नी, सैनेट और सभा, याने जनताक और जनता के प्रतिनिधी, इनके द्वारा काउंसलर का चैन किया जाने लगा और ये गनतंत्र की ओर इशारा है गनतंत्र की बढ़ती ताकत का इशारा है ये जो काउंसल होते थे इनका चुनाओं सभा के द्वारा दो वर्ष में होता था याने काउंसल लोग दो वर्ष के लिए चुरे जाते थे और इनका जो कारिक्षेत्र होता था पहला सेना का नित्रत्व करना दूसरा कानून को लगू करना और तीसरा न्याय देना कारिक्षेत्र की अधि बात करें काउंसिल की तो बड़ा सपस्थ था सेना सेनिक नित्रत्व न्याय और तीसरा कानून को लगू करना याने एक्जिकेटिव भी थे जुडीशियरी भी थे और आर्मी के हिस्सा भी थे ये कहलाते थे काउंचिलर और किनके दोरा चैन? चैन होता था सभा और सेनेट के दोरा याने जैनता और जैनता के प्रतनितियों के दोरा शासन व्यवस्था, भागोलिक स्थिती और थोड़ा सा इतिहास उसका जानने के बाद अब हम थोड़ा बढ़ते हैं उन लोगों के बारे में जानने के लिए जिन्होंने रोमन सब्धिता, रोमन सामराज्य, रोमन एम्पायर को वह बनाने में, ऐसा बनाने में योगदान दिया जिसके लिए आज हमने जानते हैं और इनको पढ़ते हैं जिसके कारण रोमन सब्धिता इतनी विक्सित हुई कि वो वर्तमान यॉरप, आजनिक यॉरप के सब्धिता का एक तरीके से प्रिकरसर मानी जा सकती है उसकी शुरुवात वहां से देखिए जा सकती है और इसमें सबसे पहले जो रोमन सामराटा है उसकी शुरुवात हम पहली शताबदी ईस्वी पूर्व से करते हैं पहली शताबदी ईस्वी पूर्व याने 100 बीसी के आसपास याने आज से 2100 वर्ष पूर्व के आसपास रोम निवासियों ने यूनान और एशिया माइनर पर कबजा किया अब देखिए नक्षे में यूनान कहा है मेडिटरेनिन के पूर्व में भारत से निकट आगे भारत का जिकर भी आएगा इसी खेतर से अभी ही बता दूँ इसी खेतर से सिकंदर महान भारत आये थे और एक समय ऐसा था जब यहां के एक समराट ने भारत पर कबजा करने की यूजना बनाई थी और यदि यो सफल होता तो भारत भी किसी समय बहले ही कुछ वर्षों के लिए इस महत्पून ग्रीको रोमन सिविलाइजेशन का हिस्सा बनता और शायद भारत का इतिहास थोड़ा से दूसरा होता यह तो हम बाद में जानेंगे और और अवश्य पढ़ेंगे लेकिन फिलहाल यह जान लें कि लगभख सौ बीसी के आसपास रोम के शासकों ने एशिया माइनर और उसके आसपास जो दूसरा कुछ खेतर है यूनान इस पर कपज़ा कर लिया और साथ ही दक्षिन में देखिए मिस्ट लिखा हुआ है मिस्ट याने इजिप्ट इजिप्ट जिसकी राजधानी केरो है तो इजिप्ट पर भी उन्होंने कपज़ा कर लिया और इस पकार देखिए रोम कहा है दूसरी और वहां पर इशिया माइनर कहा है युनान कहां है और दख्षिन में आपका इजिप्ट है इस पर उन्हें इजिप्ट उत्तरी अफरीका का बहुत ऊपरी हिस्सा है रोम में बार बार युद्ध हुए बार बार इसका जो जगरिफल खेतरह बदलते रहा और इस बारम बार युद्ध के कारण इसका दो परणाम हो सकता था या तो सेना पुरी तरह समाप्त हो जाती और या सेना का वर्चस बनता और हुआ यही कि बारंबार युद्ध के कारण बारंबार युद्ध की महत्ता बढ़ती महत्ता के कारण सेना पतियों का सैनिकों का वर्चस सतत रूप से बढ़ता रहा बारंबार के युद्ध ने आखिर सेना और सेना से जुड़े हुए लोंगों को ज्यादा ताकतवर क्यों बना दिया इसलिए कि इन लोंगों को सैनिक लोंगों को सेना से जुड़े हुए लोंगों को ये अनुभूती हो गई थी कि जो पूरा समाज है उनके लिए हम बहुत अहम हैं हम पर उनकी काफी निर्भरता है और इस अनुभूती के कारण धिरे धिरे इनकी जो राजनेतिक ताकत है जो राजनेतिक शक्ति है वो बरती चले गए अब जब एक तराजू की बात करें तो सत्ता परिवर्तन जब होता है तो एक की सत्ता एक की शक्ति अधि बढ़ती है तो दूसरे की शक्ति में रास होता है गिरावट होती है और वही यहां हुआ कि जैसे जैसे सैनिकों की राजनेतिक सत्ता बढ़ने लगी उनका वर्चस्व जैसे जैसे बढ़ने लगा उनका प्रभाव जैसे यह से बढ़ने लगा राजनीतिक परिप्रेक्ष में सभा का जो जोर था, सभा का जो दम था, वो धीरे धीरे ख़ीन होता गया, कमदोर होता गया, उसमें एक तरीके से गिरावट आने लगी, और सभा क्या थी, जनता की gathering की जगा थी, जनता के प्रतिनी ती जिसमें रहते थे दूसरे शब्दों में गनतंत्र को इस लगातार युद्ध के कारण चोड़ पहुँचने लगी रिपब्लिक्स को इस लगातार युद्ध के कारण एक तरीके से नुकसान होने लगा और सेना पती जो हैं वे अब ज्यादा महतपूर्ण हो गया सेना पती याने सेना का मुखिया एक तरीके का आटो क्रैट एक तरीके का तानश्या जो जगह जीती गई थी इन लोगों के द्वारा इन सेनाओं के द्वारा खासकर एशिया माइनर और पूर्वी एशिया में पूर्वी हिस्से में दक्षिन में मिस्र में इन जगहों जीती ह कोई जगहों के लोगों को पश्चमी खेत्र के रोम के आसपास के जो लोग थे उन्होंने दास बना लिया उन्होंने उनको पकड़ा अपने हाँ लाए से लाखों लोगों को और इनको अपना दास बना लिया गुलाम बना लिया इसलिए रोम के समाज में दो ही तरीके दो ही के लोग रहे या तो स्वामी और या दास क्यों क्योंकि दासों की संख्या भी बहुत थी बहुत बड़ा ख्यत्र जीता था और उस जीते हुए ख्यत्र से लाए गए लोगों को इन्होंने अपना गुलाम बना लिया था तो स्वामी और दास ये दो ही वर्ग समाज में उनके रोमन समाज में थे दासों की जो इस्थिति थी जैसा की अनिक खेत्रों में होता है दास दास ही होते हैं दैनी और शोचनी इस्थिति लेकिन कितने समय तक इनका शोचन, इसका भी एक समय आता है Every dog has his day, हर एक का एक दिन होता है और वही बात यहां भी थी दासों ने भी धीरे धीरे विरोध करना शुरू किया, विद्रोह करना शुरू किया और प्रतिरोध करना शुरू किया 73 E. Swipur 73 E. Swipur 73 B. C. में इन्होंने एक तरीके से एक बड़ा विद्रोह किया और इस विद्रोह का जो नेता था वह था Spartacus Spartacus याद रखेंगे Spartacus दास्क विद्रोह का नेता था मुखिया था दिर्भाकि से दासों के इस विद्रोह को कुचल दिया गया दबा दिया गया क्योंकि दास निहत्थे एक तरीके से बनाम सेना जो पूरी तरह से सक्षम थी निपुण थी कुषल थी उसने बड़े-बड़े क्षित्रों पर विज़ई पाई थी कई सामराज दीव को पराजित करते रही थी ऐसी से ना के सामने दास कैसे ठहरते तो भे पराजित हो गए लेकिन ये जरूर हुआ कि दासों का प्रतिरोद एक मुद्दा बन गया दासों के विद्द्रो के दमन के बाद ये जो सत्ता है जो वहां की राज सत्ता थी इसको लेकर जो दो तबके थे उनके बीच में ही जगड़ा शुरू हो गया जो सेना पती दो थे एक का नाम जूलियस सीजर और दूसरे का नाम पामपी ये सेना पतियों के बीच में ही जगड़ा हुआ तनाओ बढ़ा दुश्मनी बढ़ी तो ये दास विद्रो के कुचलने के बाद सत्ता पाने के लोब में बढ़ी हुई सत्ता पाने के लोब में इन दोनों के बीच में जूलियस सीजर और पामपी के बीच में तनाओ बढ़ता गया और अंत में जूलियस सीजर जो एक बहुत महान सेनापती था हॉ जूलिya सीजर पर पषिद्ध पिस्तकें scalar भी लिखी गई हैं उसके बाहर दुरी को लेकर एक महान सेनापती एक बड़ा योध्ध, और सेनापती और योध्ध हुने के साथ साथ वो बड़ा चालाग था राजनीति नहीं समझते पर यहां जूलियस सीजर की खासियत यह थी कि उसमें राजनीतिक समझ भी थी राजनीतिक बुद्धी भी थी और साथ ही साथ एक बड़ा अच्छा प्रशासक भी था परणाम क्या हुआ कि उसने पामपी को बुरी तरह पराजित किया अपनी राजनीतिक सूजबूज सैनिक कोशल और प्रशासकी गुण के बल पर पामपी और जूलियस सीजर के बीच की लड़ाई में जूलियस सीजर विज़ाई रहा और पामपी को बुरी तरह पराजित करके उसने अपने सत्ता अपने हाथ मिली सैनिट को पूरी तरह से अपनी तरफ मिला लिया और इस प्रकार एक तरीके से ताना शाह बन गया सेना पती तो था ही एक मात्र सेना पती था उसके साथी राजनीतिक सत्ता भी अब उसके हाथ में आ गई क्योंकि सभा लगबग समाप्त हो चुकी थी सभा लगबग निश्क्री हो चुकी थी और जहां तक सैनिट की बात थी सैनिट क्या था मैंने आपको बताया सैनिट में ऐसे ऐसे लोगों का एक ऐसे लोगों की सभा थी ऐसे लोगों की एक मंडली थी जिसमें विभिन कुलों क मुखिया धनाडिवर के लोग अमीर लोग और प्रभावशाली लोग अतर रहते थे इसको उसने अपनी तरफ कर लिया और कोई इसमें विशेश इसको प्रयास नहीं करना पड़ा क्योंकि जूलियस सीजर की सैनिक टाकत राजनीतिक चुत्राई और कूटनीतिक कोशल के सामने सैनिक वैसे ही सरेंडर कर दिया उसने अपने को समर्पित कर दिया और इसकार सैनिक को अपनी तरफ मिलाने के बाद ना सभा उसके विरोज में ना सैनिक उसके विरोज में सेना का तो मुखिया था ही और दासों को पहले ही दमन कुचल लिया जा चुका था तो अब समाज के स शाद जूलियस सीजर का वही हश्र होना था जो हर तानाशाह का होता है क्योंकि तानाशाही मतलब एक छत्र सामराज्य तानाशाही मतलब किसी भी तरह का विरोध नहीं और विरोध करने वालों को पूरी तरह से कुचल देना, समाप्त कर देना चाहे हत्या करके चाहे उनको जेल में डालके चाहे ऐसे में प्रतिक्रिया तो होती ही है कब तक आप विरोध की आवाज को दबाए रख सकते हैं इतिहास बताता है कि जब जब विरोध के आवाज को ज़्यादा दबाने की कोशिश की गई तो उसने प्रतिक्रियात्मक रूप से काउंटर विद्डोह शुरू किया और यही यहां पे भी हुआ कि कुछ काल के बाद जूलियस सीजर की उसी के विरोधियों ने हत्या कर दी जिसके साथ जूलियस सीजर ने पूर में कड़ूआ बरताओ किया था दुर्वयभार किया था वे लोग तो मौके के ताक में थे और इस पकार जूलियस सीजर ताना शाह की हत्या कर दी गई वैसे तो जूलियस सीजर की हत्या के बाद राज सत्ता जो है उसके दो मित्रों के पास गई जिनका नाम था एंटनी और लापिडस एंटनी और लापिडस उसके मित्र थे तो ऐसा मान करते हैं कि जूलियस सीजर नहीं तो सत्ता उसी के मित्रों के पास ही गई यानि कोई विशेश अंतर नहीं हुआ लेकिन उसके साथ ही उसका भाई का पोता भी था एक अक्टेवियन क्या नाम था अक्टेवियन तो इस परका यार ये सत्ता तीन लोगों के हाथ में एक साथ गई सत्ता के समालने की जिम्मेदारी इन लोगों ने ली एंटनी लेपिडस और अक्टेवियन अक्टेवियन कौन था वहाँ जूलियस सीजर का रिष्टेदार था उसके भाई का पोता था 27 इसवी पूर्व 27 बीसी में अक्टेवियस जो है वह रोम सामराज्जी का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बन गया यानि उसने अन्टनी लापिडस को भी पचाड कर पूरी सत्ता अपने हाथ में ले ली और अपना नाम भी उसने एक तरीके से उपाधियों को लेकर अपना न इंपरेटर ऐसी अन्युपादियां अपने नाम करके उसने लगभग 24 वर्ष तक शासन किया 27 बीसी से लगातार 24 वर्ष तक शासन करना याने बीसी के समाप्त होते होते या एडी एन्नो डॉमिनी इस्वी के प्रारंब होते तक लगभग उसने शासन किया बड़ा लंबा क महाल था तक पर किस रूप में शासन किया आक्टेवियन के नाम से नहीं बलकि आगस्टस के नाम से और इसी नाम से वो ज्यादा प्रसिद्ध रुआ णा आगस्टस सेजर ये जो 24 वर्ष हैं जिसमें आगस्टस या ऑक्टेवियन ने शासन किया ये बड़े शान्ति महकाल थे क्योकि दासों को एक तैके से दबा दिया गया था सैनिक सत्र पर पूरा नियंतरण था और साथ ही सैनिट का एक तैके से अस्तित्व नहीं था उसको तो पूरी अपनी तरफ कर लिय गया था और Augustus, Julius Caesar की तरह ही एक बहुत कुशल शासक था, एक कुशल राजनिते की भी था, तो उसने ये वो बादियां लेकर Augustus और इंपरेटर, Augustus का रख होता है, हम कह सकते हैं, Augustus का पवित्र और इंपरेटर याने विज़ई सेना पती, तो पवित्र अपने को उसने घोशित किया, पवित्र, और इस तरकार अपने व्यक्तित में एक ऐसी भावना उसने डालने का प्रयास किया, जिसे जनता उसको स्वीकार करे, पवित्र, तो पवित्र और साथ ही विज़ई सेना पती, इंपरेटर, इस दो नामों से उसने शासन किया, और अंतमे जैसा मैंने कहा, कि 24 साल का जो लंबा काल इसका था, यह एक तरीके से शांतिपूर्ण काल था, रोमन सामराज के लिए, जो इसके पहले बहुत सैने उथल पुथल और राजनितिक उथल पुथल के दोर से गुजर रहा था, अब वो एक तरीके से थमसा गया, आगस्तस ने राजनितिक माहौल को एक स्थायत्व दिया, शांति दी, अमन चैन देने का प्रयास किया, इसलिए इस काल को क्या कहते है रोम की शांतिका काल, पैक्स रोमना, पी एक्स पैक्स रोमना या रोम की शांतिका काल, अगस्तस सीजर के बाद, जाने ईस्वी पूर से ईस्वी आते आते तक, एक तरीके से रोम की सब्विता का पतन प्रारंब हो गया, और रोम का जो समरज है, इसके नक्षे को देखें तो जिसका जो पश्चमी भाग है मेडिटरेन के बीच में जी हम लाइन खीचे तो जो पश्चमी भाग है या सामराजी को दो भागों में बांटे वर्टिकल लाइन से तो पश्चमी भाग जो है वो दो भागों वो वो ज्यादा तूट फुड़ गया इस पूरे रोमन सामराज के दो भाग हुए पश्चिमी भाग और तूटा जबकि पूर्वी भाग जो है वहाँ एक नई सब्विता एक नए सामराज का जन्म हुआ और वह था बाइजन्टाइन बाइजन्टाइन एंपायर बाइजन्टाइन सामराज के पूर्वी हिस्से में और पश्चिमी भाग जैसे मैंने कहा उसके कई टुकड़े हो गए वही खेत्र जिसमें इटेली आता है जिसमें फ्रांच, इंगलेंड और स्पेन, आदी-आदी, सिसिली ये जो सारे खेत्र आते हैं, अफरीका का कुछ खेत्र ये इसके कई टुकड़े होए और पूर्वी हिस्सा जो है उसमें एक नए संस्कृती आई, नए सब्विता आई वहाँ यूनानी सब्विता भी वहीं थी उसके बाद रोमन सब्विता आई और अब वहाँ पे बाइजेंटाइन सामराज जाया 476 एस्वी में 476 एस्वी में ये उत्तर से योरप के उत्तरी हिस्से से बहुत से असब आकरमन कारी आया और रोम पर सत्थ हमला करते हुए उन्हें ने रोम के सामराज को ही समाप कर दिया और स्वैम को उसके जो नेता थे उसके जो लीडर थे उसका जो नेत्रत कर रहे थे उन्हें अपने को राजा खोशित कर दिया पर कुल मिला के 476 आते आते रोमन सब्विता समाप्त हो गई और उत्तर योरोप चे आयोए लोंगों का कबजा इस खेत्र में हो गया पूरे खेत्र में नहीं क्योंकि इसके तो कई टुकड़े हो चुके थे संखिप्त में हमने कुछ समराठों के बारे में जाना